आज Sahmshabad Mandal Me Ek Property Ko Lekar Tanaza। Property के ओनर नवाब हैदरुद्दीन खान उर्फ Hyder Nawaab का कहना है कि ये प्रॉपर्टी उनकी है और कोर्ट ऑफ वार्ड से रिलीज़ हुई है, लेकिन गवर्नमेंट ने इस प्रॉपर्टी का कुछ हिस्सा एक्वायर किया, उसका अभी तक कॉम्पनसेशन भी नहीं मिला और उनकी कुछ प्रॉपर्टी लैंड ग्रैबर्स ने भी कब्जा कर लिया। कुछ दिन पहले शमशाबाद तहसीलदार की तरफ से इलीगल कब्जेदारों का कब्जा था, उनके कब्ज़ों को बर्खास्त करते बाउंड्री वॉल्स को डिमोलिश भी किया गया, लेकिन फिर लैंड ग्रैबर्स बाज नहीं आए और नवाब हैदरुद्दीन खान उर्फ Hyder Nawaab का Hukumat Se Mutaleba है कि उनके साथ इंसाफ हो और उनका हक उनको मिले।
बेगम मेरा नाम है और मैं हैदरुद्दीन ख़ान की सिस्टर हूँ और मेरी रिक्वेस्ट है तेलंगाना गवर्नमेंट से कि हमारे प्रॉपर्टीज़ जो भी है, मैं उम्मीद करती हूँ कि तेलंगाना गवर्नमेंट से कि हमारी प्रॉपर्टीज़ जो भी है हमारे हैंड ओवर करिए। हमारा हक़ हमको नहीं मिला अभी तक, तो मेरी गुजारिश है, मैं उम्मीद करती हूँ कि जल्द से जल्द हमारा हक़ हमें दिलाया जाए, ताकि जो है हम लोग कई बार जो है रिक्वेस्ट किए हैं, कई बार केसेस वगैरह में हम लोग इंक्लूड वगैरह भी हुए हैं। तो मेरी जो है बहुत गुजारिश है कि हम तेलंगाना गवर्नमेंट से मेरी गुजारिश है कि हम फैमिली, हमारा हक़, हमारी फैमिली जितने भी है सबको हमारा हक़ हमें मिल जाए। Thank you.
अस्सलाम वालेकुम। आज बतारीख 6 सितंबर 2021 को मैं नवाब हैदरुद्दीन साहब उर्फ़ Hyder Nawaab जो मेरे बाजू बैठे हुए हैं, उनकी जानिब से और उनके अफराद ख़ानदान की जानिब से आप सबके ज़रिए आवाम को ये इत्तला देना चाहते हैं कि नवाब हैदरुद्दीन साहब के वालदा मरहुमा अहमदुन्निसा बेगम की मौरूसी जायदाद वाक़ रशीदगुड़ा विलेज जो सर्वे नंबर 1 से 82 टोटल मिन जुमला 459 एकड़ 17 गुंटे है और ये ज़मीन Sahmshabad Mandal में आती है। इन सब ज़मीनों की निगरानी कोर्ट ऑफ वार्ड के ज़ेर निगरानी थी, जिसको साल 1959 से होते हुए 1961 में ज़ेर निगरानी कोर्ट ऑफ वार्ड से बहाल किया गया, जिसके सारे दस्तावेज़ मौजूद हैं। हुकूमत आंध्र प्रदेश ने 1961 में गज़ीट नोटिफिकेशन के ज़रिए आवाम को ये इत्तला दी कि ये ज़मीन कोर्ट ऑफ वार्ड की निगरानी से मेरी वालदा मरहुमा यानी अहमदुन्निसा बेगम मरहुमा के नाम पर बहाल कर दी गई। जनाब Hyder Nawaab साहब और उनके अफराद ख़ानदान ने सिटी सिविल कोर्ट hyderabad से रुजू होकर 1998 में विरासत यानी सक्सेशन भी हासिल कर चुके हैं। और जनाब Hyder Nawaab साहब और उनके अफराद ख़ानदान की जानिब से जनाब मोहम्मद मोइनुद्दीन साहब को अपॉइंट किया गया है ताकि वो सारी जायदादों का देख रेख कर सके और जो भी महकमे जात है उसमें कार्रवाई कर सके। मुसलसल शमशाबाद मंडल के MRO, RDO और कलेक्टर रंगारेड्डी डिस्ट्रिक्ट और CCLA Telangana को दरख्वास्त देने के बावजूद कोई ख़ास जवाब हासिल नहीं हुआ है। ये सारे ज़मीनात जनाब Hyder Nawaab साहब को सिटी सिविल कोर्ट hyderabad की पार्टीशन डीड OS number 47/1965 के ज़रिए 1970 में हासिल हुए हैं, जिसको कोर्ट ने डिक्री किया है। इसमें से कुछ ज़मीन एक्विजिशन भी हुई है जिसका अवार्ड भी बन चुका है, मगर कुछ रेवेन्यू अथॉरिटीज़ की लापरवाही की बदौलत Hyder Nawaab साहब को और उनके अफराद ख़ानदान को हक़ से महरूम रखा गया है। अगर रेवेन्यू हुक्काम यानी रेवेन्यू अथॉरिटीज़ CCLA और कोर्ट ऑफ वार्ड के आर्डर के मुताबिक अमल करेंगे और जनाब Hyder Nawaab साहब और उनके अफराद ख़ानदान का नाम रेवेन्यू रिकॉर्ड्स में रेक्टिफिकेशन करके, करेक्शन करके अपडेट कर देंगे तो उनको उनका हक हासिल हो सकता है। 24 अगस्त 2021 को तहसीलदार शमशाबाद मंडल की जानिब से रशीद गुड़े में चंद गैर क़ानूनी जाली दस्तावेज़ के ज़रिए ज़मीन को कब्ज़ा करने वालों ने JCB लगाकर उसके गैर क़ानूनी कब्ज़ों को तहसीलदार ने मिसमार करते हुए वहां से रवाना किया, मगर उन कब्ज़ेदारों ने फिर से दीवार उठाते हुए फिर से दूसरी जगह पे कब्ज़ा कर लिया। जनाब Hyder Nawaab साहब की तबीयत नासाज होने की वजह से वो बार बार मुख्तलिफ ऑफिसर्स को नहीं जा सकते, इसलिए जनाब मोहम्मद मोइनुद्दीन साहब को उन्होंने अपॉइंट किया है ताकि वो सारी पैरवी कर सके।
अभी आप मेन आपका मुतालबा क्या है गवर्नमेंट?
मुतालिबा ये है कि MRO, collector और RDO को बार बार एप्लीकेशंस देने के बावजूद कोई किस्म की जवाब नहीं आ रहा है, कोई किस्म की कार्रवाई नहीं की जा रही है और रेवेन्यू अथॉरिटीज़ के पास से कोई जवाब नहीं आ रहा। चंद सर्वे नंबर्स के अंदर गवर्नमेंट लैंड बोल के मेंशन कर चुके हैं वो लोग, जिसकी वजह से गैर कानूनी कब्ज़े दूसरे लोग कर रहे हैं। जब हम कब्ज़ा लेने के लिए कोशिश करने के लिए बात भी करने के लिए जाते हैं तो हमको ये बताया जाता है कि वो सरकारी ज़मीन है। सरकारी ज़मीन हमको बताया जा रहा और दूसरे लोग के नाम पे पट्टे इशू किए जा रहे हैं जिसके दस्तावेज़ मौजूद है।
कितनी है टोटल ज़मीन वो?
460 एकड़ है जी।
460।